तो दोस्तों अगर आप भी एक यूटूबर बनना चाहते हो और पाना चाहते हो अपने चैनल से एक Creator Award तो ये गलती भूल कर भी बिल्कुल भी मत कीजिएगा जिसकी वज़े से आपके उस चैनल को जिंदगी में कभी भी Creator Award नहीं मिलेगा तो दोस्तों मैं ऐसा इसलिए कह रहा हो कि वो गलती मैंने भी कर दी है जिसकी वज़े से मुझे भी Creator Award नहीं मिल पाया तो दोस्तों मैं बता देना चाहता हो कि यूटूब पर ऐसी कोई भी उस टॉपी पर वीडियो नहीं है जिससे ये पता कर सके कि आपको वो गलती करने के बाद भी Creator Award मिलेगा या नहीं मिलेगा पर जानते वो गलती क्या है जिससे करने पर आपके चैनल में भी ये प्रॉब्लम आ सकती है और उससे पहले चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करकर वीडियो को लाइक जरू कर दीजगा जिससे डेली आपको काम की वीडियो मिलती रहे तो दोस्तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे चैनल को कब-कब और कौन-कौन से Creator Award मिलते हैं और ये कित्ते टाके होते हैं दोस्तो आप सभी को पता होगा कि अगर आपके चैनल पे एक लाग सब्सक्राइबर पूरे हो जाते हैं तो YouTube की तरब से आपको मिलता है एक Silver Play Button जो कि इस तरीके का दिखता है Next Creator Award आता है आपका Golden Play Button जो कि आपके 10 लाग सब्सक्राइबर पूरे होने पर आपको मिलता है इसके बाद आता है आपका Diamond Play Button जो कि 1 मिलियन सब्सक्राइबर पूरे होने पर आपके चैनल को मिलता है Next Creator Award आता है Rubik जो कि आपके 50 मिलियन सब्सक्राइबर होने पर ही आपको मिलता है उसके बाद सबसे आखरी Creator Award होता है आपका Red Time and Play Button जो कि आपके 100 मिलियन सब्सक्राइबर पर आपके चैनल को मिलता है पर दोस्तों ये सारे Creator Award आपको तभी मिल सकते है जब आप अपने चैनल पर ये गलती बिल्कुल भी नहीं करें तो दोस्तों जैसा कि मैं आपको बता देना चाहता हो कि YouTube Monetize Policy और Creator Award Policy दोनों का आपस में कोई लेना देना नहीं है और अगर आपका चैनल नहीं monetize हुआ है और फिर भी आपके एक लाग सब्सक्राइबर पूरे हो गए तो भी आपको Creator Award मिलेगा पर अगर आपके चैनल पर ये गलती हो गई है तो आपको Creator Award बिल्कुल भी नहीं मिलेगा पर फिर भी अगर आपके चैनल पर ये प्रॉब्लम आने के बाद भी आपको Creator Award मिल गया है तो कमेंट में जरू बताएगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर तब तक के लिए गुड़बाय